हेलो गाइस, चलो आज हम लोग देखते हैं हिंदी वर्णमाला में जो विशेष रूप से बिंदु का प्रयोग होता है। विभिन्न प्रकार के अलग अलग टाइप के हमारे हिंदी में बिंदु होते हैं, उन बिंदुओं का नाम क्या है और इन बिंदुओं को संकेत क्या है और कहाँ कहाँ पे उनका जो है प्रयोग होता है, इसके बारे में देखते हैं। सबसे पहला बिंदु है हमारा अनुनासिक। तो अनुनासिक के बारे में हम लोग जानते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अनुनासिक के बारे में पूछा भी गया है कि अनुनासिक चिन्ह क्या है। तो अनुनासिक जो होता है, इसके पहचानने का सबसे अच्छा तरीका ये है कि अनुनासिक जो है किसी भी वर्ण के ऊपर जो है लिखा जाता है। और वर्ण के ऊपर कैसे लिखा जाता है, आपको एक चंद्र लगेगा और चंद्र के साथ आपको एक डॉट लगाना है। ये हो गया अनुनासिक। एग्जाम्पल के रूप में क्या है, माँ। माँ हमारे जो है सबसे पवित्र जो है वर्ण होता है। तो माँ के ऊपर हम माँ कैसे लिखते हैं, हम माँ लिखते हैं और उसके ऊपर एक चंद्र लगाते हैं और उस चंद्र में डॉट लगाते हैं, तब कहीं जाके वो माँ लिखाता है। आँख, हमारा आँख जो होता है वो आँख भी कैसे लिखते हैं हम लोग, ये हो गया आँख, और उसके ऊपर हम लोग आ के ऊपर क्या करते हैं, चंद्र लगाते हैं और उसके ऊपर एक बिंदी लगाते हैं, तब कहीं जाके वो आँख होता है, है ना। तो ये है आपका अनुनासिक। अनुनासिक में क्या करना है आपको, कोई भी आपका जो है वर्ण है उस वर्ण के ऊपर में आपको ध्यान रखना है। वर्ण के ऊपर में आपको क्या करना है, आपको एक चंद्र बिंदु और उसी के ऊपर एक डॉट लगाना है, मतलब कि चंद्रमा लगाना है और उसके ऊपर डॉट लगाना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला है हमारा अनुस्वार। तो अनुस्वार क्या होता है, अनुस्वार कहने का मतलब देखो, हम लोगों ने अभी अनुनासिक में क्या पढ़ा, अनुनासिक में हमने क्या किया, हमने यहाँ पे चंदा लगाया, चंदा के ऊपर डॉट लगाया। अब अनुस्वार में आपको क्या करना है, आपको चंदे मामा को जो है दूर हटाना है, चंदा मामा को यूज़ नहीं करना है। आपको सिर्फ क्या करना है, आपको सिर्फ जो है एक वर्ण के ऊपर डॉट लगाना है। तो ये होगा आपका अनुस्वार। ठीक है, हम लोग छत्तीसगढ़ी में यूज़ करते हैं चंदा के बारे में, चंदा मामा, है ना। तो अनुस्वार में क्या करना है, आपको चंदा मामा का यूज़ नहीं करना है, आपको सिर्फ और सिर्फ बिंदी लगाना है। अनुनासिक में क्या करना है, अनुनासिक में आपको जो है चंदा मामा भी यूज़ करना है और चंदा मामा के ऊपर बिंदी भी लगाना है, मतलब तिलक भी लगाना है आपको। तो ये हो गया दोनों में बेसिक डिफरेंस अनुनासिक और अनुस्वार में। तो अनुस्वार का जो है एग्जाम्पल क्या है, अनुस्वार का एग्जाम्पल यहाँ पे दिया हुआ है दोस्तों। अनुस्वार का एग्जाम्पल क्या है, ये आपका दिया हुआ है अंग, है ना। क्या दिया हुआ है, अंग दिया हुआ है यहाँ पे। तो अंग का यूज़ करते हैं हम लोग, कैसे अंग का यूज़ करते हैं, अंग का यूज़ हम लोग करते हैं, देखो कैसे लिखते हैं हम लोग, अ लिखते हैं, ग लिखते हैं और उसके ऊपर हम लोग सिर्फ बिंदी लगाते हैं। यहाँ पे हम लोग जो है ऐसे नहीं लिखते, अ लिख लिए, ग लिख लिए और आ के ऊपर में चंदा लगा लिए, चंदा के ऊपर डॉट लगा लिए, ऐसे अंग नहीं लिखते, है ना। तो ये हो गया आपका अनुस्वार। ऐसे ही आपका है मंदिर है, है ना। तो जब भी हम लोग मंदिर लिखते हैं तो क्या लिखते हैं, मंदिर लिखते हैं, उसमें माँ के ऊपर में, किसके ऊपर में, माँ के ऊपर में आपका जो है एक बिंदी होता है। ऐसे नहीं करते हम माँ के ऊपर में पहले चंदा लगाते हैं फिर बिंदी, नहीं, ये गलत हो जाएगा। ये है आपका मंदिर, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका अनुस्वार अनुनासिक के बारे में। अगला है आपका निम्न बिंदु। निम्न बिंदु कहाँ पे यूज़ करते हैं? निम्न बिंदु हम लोग जो है मुख्य रूप से हम लोग जो है लिखते हैं अड़ा के लिए, है ना। दो तरीके से हम लोग अड़ा लिखते हैं। एक तो आपका जो है डमरू के डा, डम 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 डमरू वाला होता है, उसके जस्ट नीचे एक बिंदी लगाते हैं, है ना। और एक जो होता है आपका ढक्कन का ढा होता है, उसके ऊपर हम लोग जो है उसके नीचे में, सॉरी, है ना, उसके नीचे में हम लोग क्या करते हैं, बिंदी लगाते हैं। तो यहाँ पे हो जाता है आपका अड़ा हो जाता है। तो निम्न बिंदु का यूज़ हम लोग जो है वर्ण के नीचे करते हैं। अनुस्वार का यूज़ हम लोग जो है क्या करते हैं, वर्ण के ऊपर करते हैं, ठीक है। तो इन दोनों में बेसिक डिफरेंस क्या हुआ? निम्न बिंदु का यूज़ वर्णों के नीचे होगा, अनुस्वार का यूज़ जो होगा वो वर्णों के ऊपर होगा। एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे कि पढ़ाई, क्या लिखते हैं हम लोग, पढ़ाई जब भी लिखते हैं तो पढ़ाई लिखने के बाद यहाँ पे जो ड़ा है उसके नीचे हम लोग क्या करते हैं, एक बिंदी का यूज़ करते हैं, तो वो हो गया आपका पढ़ाई, है ना। वैसे ही आपका यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ है चढ़, चढ़ाई, पकड़, है ना। तो ये सारा का सारा है आपका एग्जाम्पल निम्न बिंदु का, ठीक है। अगला है आपका विसर्ग। विसर्ग का यूज़ जो है संस्कृत में बहुत ज़्यादा होता था। पहले के समय में हम लोग जो है जानते हैं कि पहले के समय में संस्कृत भाषाएं बोली जाती थी, तो संस्कृत धीरे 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 जो है आगे बढ़ते हुए जो है हिंदी का विकास हुआ। तो संस्कृत में जो है विसर्ग का यूज़ बहुत ज़्यादा होता था और ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है हमारे जो है शरीर के लिए। जब भी हम लोग किसी संस्कृत वर्ड का यूज़ करते हैं या फिर किसी विसर्ग का यूज़ करते हैं तो हमारा शरीर जो है उसमें कंपन होता है और हमारे शरीर के लिए बहुत अच्छा होता है। तो विसर्ग कैसे लिखा जाता है? विसर्ग लिखा जाता है आपका, जैसे कि कोई भी वर्ण लिख लिए, मैं आ ही लिख के देखता हूँ, जैसे कि कोई वर्ण लिख लिए आ, और उसके बाहर जो है दो हम लोग जो है बिंदी लगा देते हैं, ये होता है आपका विसर्ग। जैसे कि यहाँ पे दिया ही हुआ है, है ना, विसर्ग के बारे में। एग्जाम्पल क्या हो सकता है? अतः। क्या है? अतः। तो अतः में हमने क्या किया, हमारे पास ये आ हुआ, क्या हुआ, आ हुआ, ता हुआ, ये तो अत हो गया। अब अतः कैसे होगा, इसमें हम लोग जो है जब विसर्ग लगाएंगे तब। ऐसे ही आपका एग्जाम्पल दिया हुआ है अंततः, ऐसे एग्जाम्पल दिया हुआ है प्रातः। तो ये सारे जो हैं विसर्ग के एग्जाम्पल है। देखो अंत में क्या हुआ है, यहाँ पे दिया हुआ है विसर्ग का उपयोग। अंततः में भी क्या हुआ है, यहाँ पे विसर्ग का उपयोग हुआ है। प्रातः में भी यहाँ पे विसर्ग का उपयोग हुआ है। तो ये सारे के सारे जो हैं विसर्ग हैं। अगला है आपका चंद्र।
देखो अनुनासिक का जब हम लोग उपयोग करते थे या प्रयोग करते थे तो अनुनासिक में हम लोग क्या करते थे, चंद्र लगाते थे, उसके ऊपर बिंदी लगाते थे, वो होता था अनुनासिक। तो यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, ये क्या है, अनुनासिक, ठीक है, ये है आपका अनुनासिक। लेकिन जब हम लोग चंद्र की बात करते हैं तो चंद्र में हम लोग जो है सिर्फ चंदा मामा का यूज़ करेंगे। किसका यूज़ करेंगे, चंदे मामा का यूज़ करेंगे। उसके ऊपर जो है बिंदी नहीं लगाएंगे, ये बिंदु हम लोग नहीं लगाएंगे। हम लोग क्या करेंगे, सिर्फ और सिर्फ जो है चंद्र का यूज़ करेंगे। ये होगा आपका चंद्र। ये है बेसिक डिफरेंस अनुनासिक में और चंद्र में। चंद्र में हमको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ चंदा मामा ही यूज़ करना है। यहाँ लिखा ही हुआ है चंद्र, तो लिखते किस में है, एग्जाम्पल क्या है आपका, एग्जाम्पल है आपका डॉक्टर, एग्जाम्पल है आपका कॉफ़ी, एग्जाम्पल है आपका कॉलेज, है ना। डॉक्टर, कॉफ़ी, कॉलेज, ये सारे एग्जाम्पल हैं आपके चंद्र के, है ना। अगला है हमारा नुक्ता। नुक्ता जो है बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है और अगर हम इसको नहीं पढ़ते हैं तो ये बेसिकली हमसे गलत ही हो जाता है। तो नुक्ता जो है बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको मुख्य रूप से जो है उर्दू में यूज़ किया जाता है, है ना। तो नुक्ता क्या है, नुक्ता जब भी हम लोग लिखते हैं तो यहाँ पे देखो, अब तक हमने क्या किया, एक डॉट का उपयोग किया है सभी के लिए, है ना। डॉट का उपयोग हमने क्या किया है, अनुनासिक में हमने क्या किया है, चंद्र बिंदी लगाया है, चंदा लगाने के बाद उसके ऊपर बिंदी लगाया है, है ना। तो ये हो गया अनुनासिक। और अनुस्वार में हमने क्या किया, कोई भी वर्ण लिखा, वर्ण लिखने के उसके ऊपर में बिंदी लगा, है ना। अनुनासिक में चंदा के ऊपर बिंदी, अनुस्वार में किसी अंक के ऊपर जो है, किसी वर्ण के ऊपर क्या है, बिंदी लगा। वैसे ही आपका जो है यूज़ हुआ है विसर्ग। विसर्ग जब यूज़ हुआ तो विसर्ग में क्या हुआ, कोई भी वर्ण लिखते हैं तो उसके साइड में अंत में हम लोग जो है दो बिंदी लगाते हैं, तो ये हो गया आपका विसर्ग, है ना। वैसे ही नुक्ता में हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे कोई भी वर्ड लिखा है, यहाँ पे जैसे कि मैं खा ही लिखता हूँ, जैसे कि खत आपके एग्जाम्पल में दिखाई दे रहा है, तो यहाँ ना तो हम लोग ऊपर में यूज़ करेंगे, ना तो चंद्रबिंदु के ऊपर यूज़ करेंगे, ना ही उसके जस्ट नीचे यूज़ करेंगे। हम लोग कहाँ यूज़ करेंगे, नीचे के थोड़ा सा साइड में यूज़ करेंगे। कहाँ यूज़ करेंगे, जैसे कि यहाँ पे खत लिखा हुआ है तो ये आपका सबसे नीचे वाला है, तो उसके साइड में दिया हुआ है, है ना। तो अगर हम यहाँ पे प्रयोग करते हैं तो वो कहलाता है आपका नुक्ता, है ना। देखो यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ है खत का, एग्जाम्पल दिया हुआ है ख्याल का, एग्जाम्पल दिया हुआ है ज़िंदगी का, है ना। ज़िंदगी में भी आपका ज़्यादा है यहाँ पे थोड़ा साइड में ही है, ऐसे जाके जस्ट नीचे नहीं है, है ना। तो ये है खत, ख्याल, ज़िंदगी में आपका नुक्ता वर्ड, है ना। ज़िंदगी में दो आपके जो है बिंदी लगे हुए हैं, जो ऊपर जो बिंदी लगा हुआ है वो आपका अनुस्वार है, और जो नीचे ज़िंदगी में जो है बिंदु लगा हुआ है वो आपका नुक्ता है। तो I hope guys आप सबको जो है बिल्कुल समझ में आ गया होगा, क्योंकि ये जो है बहुत ज़्यादा आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है। चलो एक बार फिर से हम लोग जो है रिकॉल कर लेते हैं। रिकॉल करते हैं कैसे, ये जो हमारा अनुनासिक है, अनुनासिक में हम लोग क्या करते हैं, एक जो है चंद्र बिंदु लगाते हैं, चंदा मामा, और चंदा मामा के ऊपर में बिंदी, इसी को हम लोग जो है चंद्र बिंदी कहते हैं। अनुस्वार में हम लोग क्या करते हैं, कोई भी वर्ण लिखते हैं, वर्ण के ऊपर हम लोग बिंदी यूज़ करते हैं, वो हो गया हमारा अनुस्वार। निम्न बिंदु में हम लोग क्या करते हैं, निम्न मतलब नीचे, तो नीचे में हम लोग जो है बिंदी यूज़ करते हैं। विसर्ग में हम लोग साइड में दो बिंदी यूज़ करते हैं। चंद्र में हम लोग जो है सिर्फ चंद्र का यूज़ करते हैं, बिंदी का यूज़ नहीं करते। वैसे ही अंत में नुक्ता में हम लोग जो है कोई भी वर्ण के नीचे जो है सामने थोड़ा सा साइड में जो है बिंदी का यूज़ करते हैं। I hope आप सबको समझ में आया होगा और किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इससे रिलेटेड जो है क्वेश्चन को आप गलत नहीं करेंगे। ऐसे ही जानकारी के लिए आप लोग जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन बेल आइकन को आप लोग प्रेस कीजिए। धन्यवाद।